Hello guys, welcome to Clear UPSC PCS. Here I am Abhishek Shukla और आपका वेलकम है इस CLASS 6 Chapter 2 में। Okay, so guys, chapter और CLASS 6 के जितने भी चैप्टर्स हैं उसको मैं एक साथ ही अपलोड करूंगा एक प्ले लिस्ट में। तो जैसे कि फर्स्ट चैप्टर जो मैंने जो अपलोड हुआ है उस उसमें आपको इस सेकंड चैप्टर की लिंक मिलेगी, सेकंड चैप्टर के उसमें थर्ड की लिस्ट मिलेगी और मैं एक यू नो प्ले लिस्ट भी बना दूंगा। और ऐसे करके मैं ट्वेल्थ तक की बनाऊंगा। तो CLASS 6 की जो वीडियोज़ हैं एक साथ ही सारी अपलोड होंगी, क्लास 7 की एक साथ अपलोड होगी, क्लास 8 की एक साथ अपलोड होगी। Okay, now let's start this chapter from hunting gathering to growing food. Okay, the earliest people, why were they on move? We know about people who lived in subcontinent as early as 2 million year ago. Today we describe them as hunter gatherer. तो इसमें कहा गया कि हम जानते हैं कि जो लोग लगभग 2 मिलियन साल रहते थे, साल पहले रहते थे हमारे सब कॉन्टिनेंट पे, उनको अभी हम क्या बोलते हैं, हंटर गैदरर्स बोलते हैं। Their name come from the way in which they got their food. तो या ये नेम उनके किस बेस पे है, जिस बेस पे उनको फूड, वो लोग फूड को गैदर करते थे, ठीक है ना। वो हंटिंग करते थे, जानवरों को मारते थे और जो फॉरेस्ट है वहाँ से जो फूड है उसको गैदर करते थे, उसी के हिसाब से उनका नाम भी रख दिया गया। Okay, hunter, the name come from way, so now hunter gatherer move from place to place. There are many reason for this. तो वो प्लेस टू प्लेस मूव करते थे, इसके बहुत सारे रीजन है। पहला रीजन क्या है, if they had stayed at one place for a long time they would have eaten up all the available plant and animal resource. तो अगर एक जगह पर रुकते थे तो वहाँ के जितने प्लांट और एनिमल रिसोर्स थे खाने के लिए उन सारी चीज़ों को खा जाते थे, वहाँ कुछ बचता नहीं था, इसकी वजह से मूव करते थे, ठीक है ना। Second, animal move from place to place either in search of smaller prey or in case of deer and wild cattle, ठीक है ना, in search of grass and leaves. तो जो जानवर भी वो पालते थे वो भी प्लेस टू प्लेस मूव करते थे क्योंकि उनको भी घास और पत्ते चाहिए होते थे, मतलब लीव्स चाहिए होते थे खाने के लिए, इसकी वजह से वो मूव करते हैं। ये दो रीजन हो गए। थर्ड रीजन क्या है, plant and trees bear fruit in different season. तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट सीजन पे प्लांट और ट्रीज क्या करते हैं, फ्रूट को बियर करते हैं, ठीक है ना। जैसे एक जगह पे मैंगो का जो सीजन है अलग होता है, ठीक है ना, और अदर फ्रूट जो है जैसे कि मान लीजिए एप्पल है तो उसका अलग हो। तो जहाँ पे सीजन के हिसाब से मूव करते थे, जिस सीजन में जहाँ पे इनको अच्छा फूड मिलता था, अच्छे फ्रूट्स और ये सारी चीज़ें मिलती है, उसके सर्च में भी ये लोग मूव किया करते थे। फोर्थ, चौथा रीजन क्या है, people plant and animal need water to survive. तो इन लोगों को वाटर चाहिए होता था, तो वाटर लेक्स में मिलते हैं, ठीक है ना, और रिवर्स में मिलते हैं। तो जो भी बहुत सारी लेक्स जो है और रिवर पेरेनियल है जो कि थ्रू आउट ईयर फ्लो करती हैं। अदर आर सीजनल, कुछ सीजनल है। People living on their bank would have to go in search of water during the dry season. जो सीजनल रिवर है वहाँ पे जो लोग जो लोग रहा करते थे उनको वाटर के सर्च में जाना पड़ता है। ये चार रीजन हैं, याद रखिएगा। How do we know about these people, हमें इन पीपल्स के बारे में कैसे पता चलता है? Archaeologist had found some of the thing hunter gatherer made and use. तो आर्कियोलॉजिस्ट को बहुत सारी चीज़ें मिली है जो हंटर एंड गैदरर्स बनाते थे और यूज करते थे। It is likely that people made and use tool of stone, तो स्टोन का टूल के यूज करते थे। Wood and bone, of which stone tool have survive best. Some of the best stone tool are use to cut meat and bone, तो मीट और बोन के लिए स्टोन के टूल्स को यूज किया जाता था। स्क्रैप बार्क, तो बार्क मतलब बर्छी जिसको बोलते हैं वो बनाई जाती थी ट्रीज के उससे, एंड हाइड से, एनिमल, एनिमल स्किन से हाइड्स बनाई जाती थी। चॉप फ्रूट एंड रूट्स, जिससे कि जो यू नो जो, अ, फ्रूट्स और रूट्स हैं उसको, अ, फ्रूट्स को, फ्रूट्स की चॉपिंग के लिए, उसको कट करने के लिए और रूट्स को जड़ों काटने के लिए। देखिए फिर से मैं बताता हूँ। अ, स्टोन्स का जो टूल है किस किस की यूज किया जाता था? मीट और बोन को कट करने के लिए। जो छाल होती है, छाल, छाल को, छाल को काटने के लिए पेड़ों से, ठीक है ना, उससे बर्छी भी ये लोग बनाते थे हंटिंग करने के लिए। Okay now and animal skin को निकालने के लिए और फ्रूट को कट करने के लिए और रूट्स को कट करने के लिए यूज करते थे। Some may have been attach to handles of bone, कुछ को बोन्स के हैंडल से अटैच किया जाता था। आर वुड, वुड के हैंडल से भी अटैच किया, जैसे पत्थर बना दिए उसको हैंडल, जैसे जो मैं बर्छी अभी बता रहा था, तो लकड़ी में क्या किया, लकड़ी में इन्होंने स्टोन को फंसा दिया तो उसका भी यूज करते थे। एरो, तीर वगैरह का यूज करते हैं। Other tools are use to chop wood which were use to firewood. Wood was also use to take huts and tools, ठीक है ना, तो लकड़ी का भी यूज किया जाता था। Stone tool may also have been use for left, तो ये स्टोन यूज करते हैं लेफ्ट, ये डिगिंग के लिए, खोदने के लिए ऐसा कहा जाता है, digging the ground to collect edible root. Right में क्या है, stitching clothes made out of animal skin, animal skin से जो कपड़े बनाते हैं उसको स्टिच करने के लिए, ओके, तो उसका यूज किया जाता है। दो, दो टूल्स दिए गए। Choosing a place to live. Look at map 2 below. All the place marked with red triangle are cities from which archaeologists have found evidences of hunter gatherer. Hunter और gatherer, gatherer के जो भी, अ, एविडेंसेस मिले हैं यहाँ पे इन्होंने बताया है कि all the places mark with red triangle, red triangle जो जो मार्क हुए हैं वहाँ पे मिला है। Many sites were located near source of water, तो बहुत सी, अ, साइट्स वाटर के सोर्स के पास लोकेटेड हैं, such as rivers and lakes. तो इसमें देखिए कहाँ कहाँ पे रेड है, ओके। सो कुरनूल केव्स जो है यहाँ पे मिला है, ओके, और हुसगी से मिला है, ठीक है ना, ये मेहरगढ़ वगैरह बाद में आएंगे, और ये भीमबेटका, तीन जगह हैं, याद रखिएगा, जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम वाले हैं वो लोग याद रखेंगे, ठीक है ना। तो ये क्या है, पहला कुरनूल केव्स, हुसगी और भीमबेटका, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। और ये मैप भी याद रखिएगा, मैप बहुत इंपॉर्टेंट, खासकर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स वाले जो पढ़ रहे हैं वो याद रखेंगे। नियोलिथिक साइट्स के बारे में ये दिया गया है, ये सब आगे पढ़ेंगे। मेगालिथिक साइट, अर्ली विलेज और मॉडर्न सिटीज। ओके, तो ये सारी चीज़ें इसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। इसका आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, मैप बहुत ही काम का है, अभी आगे पढ़ने में हेल्प करेगा। And stone tools were important. People try to find place where good quality stone was easily available. तो जैसे कि टूल्स इंपॉर्टेंट थे, वैसे भी वहाँ उस समय उस समय के जो पीपल्स थे वो ट्राई करते थे कहाँ पे एक अच्छी क्वालिटी का स्टोन मिलेगा जिससे वो टूल्स बना सके। Now Bhimbetka in present day MP, Bhimbetka MP में है। This is an old site with caves and rock shelter. तो यहाँ पे गुफा है और रॉक शेल्टर है। People chose their natural caves because they provided shelter from rain. वो रेन से बचने के लिए, हीट से बचने के लिए वो गुफा के यूज करते थे जो नेचुरली बनी होती थी, बनाते नहीं थे। These rock shelter are close to Narmada valley, Narmada valley के पास में है, ठीक है ना। ये देखिए भीमबेटका मैं आपको दिखाता हूँ, ये ये भीमबेटका है, ये है Narmada river. Okay, Narmada river इधर से फ्लो करती है और तर, तापी तापी ऐसे फ्लो करती है इधर को, ठीक है ना, यहाँ से से फ्लो करती है, तो भीमबेटका यहाँ पे। Okay, now rock painting, what they tell us? Many of these caves which the early people live have their painting on walls. Some of the best example are MP and southern Uttar Pradesh. These paintings show wild animal drawn with great accuracy and skill. तो ये देखिए ये क्या है कि ये तो अब देखिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम याद रखेंगे, सबसे पहली जो ये पेंटिंग मिली हुई है, अर्ली पेंटिंग वहाँ मिली है वो एमपी में भीमबेटका मिली है और यूपी में भी, सदर्न यूपी में भी कहीं कहीं दिखाई देती है, लेकिन सबसे ज़्यादा ये एमपी में मिली है और इसको ड्रॉ किया गया है बहुत ही एक्यूरेसी और स्किल्स के साथ। ओके, ये देखिए ये बना हुआ है, भीमबेटका ही होगा आई थिंक। ओके, साइट्स, अब साइट्स क्या होती हैं? Are places where the remains of things, tool, pot, building were found. These were made, used and left behind the people. The these may be found on surface of earth, buried under the earth. तो ये साइट्स क्या होती हैं उसके बारे में दिया गया है। Finding out about fire, fire की finding out, finding out Kurnool cave of my map two, to map two में कुरनूल केव के केव के बारे में, कुरनूल केव है उसकी और भीमबेटका, ये तीन हो गई। Traces of ash have been found here. तो सबसे पहले ट्रेसेस ऑफ ऐश का मतलब राख का जो ट्रेस है वो कहाँ मिला है? कुरनूल केव्स। कॉम्पिटेटिव एग्जाम वाले ये ध्यान रखेंगे। Okay, this suggest that people could familiar with use of fire. Fire could have been used for many thing as a source of light to roast meat and scare away animal. तो फायर का यूज किस लिए किया जाता था? सोर्स ऑफ लाइट, लाइट के लिए, मीट को रोस्ट करने के लिए और स्कैरी जो एनिमल्स हैं उनको डराने के लिए, ठीक है ना, मतलब कि एनिमल को भगाने के लिए। Now what do we use fire for today? तो अब इसमें दिया गया कि फायर का यूज हम अभी क्यों करते हैं।
Okay, so guys, now अब जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको ध्यान रखना है कि सबसे पहले ट्रेसेस ऑफ जो ऐसा कहाँ पे फाइंड आउट हुआ था, कुरनूल में, डिस्ट्रिक्ट ऑफ एमपी, ठीक है ना। सो गाइस, uh, देखिए जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और एनसीईआरटी पढ़ने यहाँ पे आया है ना, so I am also preparing for civil services. Okay, so I will give you the gist, जैसे कि ये कुछ फैक्ट है, जैसे कुरनूल में सबसे पहले एस की फाउंडिंग, uh, को यू नो सबसे पहले जो ट्रेसेस उसके मिले हैं, और इसके बाद ये सब भी हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है ना, जो प्रीलिम्स वगैरह में आ सकते हैं मेंस में, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं आपके लिए एक ना एक जिस्ट टाइप का बना दूंगा और वो जिस्ट फिर आपको हेल्प करेगी। आ, नीचे मैं मेल आपको दे दूंगा, तो आप क्या करेंगे कि आप मुझे ईमेल कीजिएगा तो मैं आपको दे दूंगा जिनको जिनको ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे शेयर करना अच्छा नहीं है, करप्ट हो जाती है फाइलें। ओके, सो आप मुझे मेल करेंगे, then I will give you. Okay, now let's start further. Names and dates. Archaeologists have given lengthy names for the time that we are studying. They call the earliest period as Paleolithic. तो अर्लीस्ट पीरियड को क्या कहते हैं? पेलियोलिथिक। जो सबसे अर्लीस्ट पीरियड है उसको क्या बोला जाता है? Paleolithic. These come from two, two Greek word, paleo means old and lithos mean stone. तो ओल्ड स्टोन मतलब होता है। पेलियोलिथिक का क्या मतलब है? पेलियो मतलब, आ, ओल्ड और लिथोस मतलब stone, mean meaning stone. The name point to the importance of find of stone tools. तो ये नेम इटसेल्फ क्या क्या यू नो डिपिक्ट करता है कि स्टोन की कितनी इंपॉर्टेंस थी कि उस एज, उस एज के नेम भी स्टोन के उस पे बेस पे है। The Paleolithic period extend from 2 million year ago to about 12,000 year ago. तो 2 मिलियन साल से 12,000 साल तक एक्सटेंड करता है। The long stretch of time is divided into lower, middle and upper Paleolithic period. तो ये जो 2 मिलियन ईयर एगो से 12,000 ईयर एगो का पीरियड है, ये तीन में डिवाइड होता है, ठीक है ना, लोअर, मिडिल और upper Paleolithic. This long span of time cover 99% of human history. तो ये क्या करता है, ये 99% ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री को कवर करता है। The period when we find environmental changes beginning about 12,000 year ago till about 10,000 year ago is called the Mesolithic, middle stone. तो जो 12,000 से 10,000 साल के बीच का पीरियड है, वहाँ पे एनवायरमेंटल चेंजेस देखने को मिलते हैं और इसको हम क्या कहते हैं, Mesolithic middle stone. Stone tool found during the period are generally tiny are called microlith. तो इनको माइक्रोलिथ्स भी बोला जाता है, ठीक है ना। अब देखिए पीसीएस वगैरह में ऐसे क्वेश्चन पूछ देता है कि कौन से एरा को यू नो माइक्रोलिथ बोला जाता है, ठीक है ना। एसआई में भी क्वेश्चन पूछता है, सब इंस्पेक्टर वगैरह में ऐसे छोटे छोटे फैक्ट्स, ये आपको पता होने चाहिए। Microliths were probably stuck on the handles of bone Are wood to make tool such as saw and sickles. तो इसमें माइक्रोलिथ्स क्या है कि प्रोबेबली ऐसा माना जाता है कि वो बोन का या वुड का हैंडल होता था, उसमें you know stick type का करके उसको बनाया जाता। At the same time older varieties of tool continue to be use. तो ओल्डर वैरायटी ऑफ टूल जो भी वो भी कंटिन्यू यूज थे। तो दो पीरियड हो गया, दो मिलियन से ट्वेल्व थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड से टेन थाउजेंड ईयर। तो वो हो गया पेलियो पेलियोलिथिक, उसमें तीन तीन पीरियड्स हैं, मतलब तीन में उसको डिवाइड किया गया है। उसके बाद हो गया मेसोलिथिक। अब the next stage from about ten thousand year ago is known as Neolithic. Do you think the term Neolithic means? तो दस हज़ार से के आगे का जो पीरियड है उसको नियोलिथिक बोला जाता है। We also have mentioned the name of some places. You will find the names of many more places in later chapter. Very often we use present day names of these places where people lived in the past because we do not know what they called them. तो हम अभी जो अभी के नेम है उनका हम यूज करेंगे क्योंकि पहले वो लोग उसको क्या कहते थे हमें पता नहीं था। Changing environment about twelve thousand year ago there were major change in climate of world with shift to relatively warm condition. तो वार्म कंडीशन की तरफ शिफ्ट हुआ climate. In many area this led to development of grassland. तो इसकी वजह से बहुत सारे जगहों पे घास उगाई। This in turn led to increase in number of deer, antelopes, goat, sheep and cattle, that is animal that survive on grass. तो इससे क्या हुआ कि जो एनिमल ग्रास पे सर्वाइव कर सकते थे उनका क्या हुआ, डेवलपमेंट और तेज हुआ। Those who hunted this hunted this animal now followed them, learning about their food habit and their breeding season. It is likely that this helped people to start thinking about herding and rearing these animals themselves. Fishing also become important. तो वही है कि एनिमल की हंटिंग भी फॉलो की गई, उनकी फूड हैबिट्स में कुछ चेंजेस हुए और फिशिंग भी उस टाइम पे की जाती थी ये सब, और हर्डिंग और रियरिंग की जो प्रैक्टिस है, ठीक है ना, वो भी चलती थी। The beginning of farming herding, तो फार्मिंग और हर्डिंग कैसे स्टार्ट हुई? This was also a time when several grain bearing grass including wheat, barley and rice grew naturally in different parts of the subcontinent. सबसे पहले व्हीट, बार्ले और राइस, ये ये ना याद रखिए सबसे पहले क्या ग्रो हुआ, व्हीट, फिर बार्ले, फिर राइस ग्रो हुआ, ठीक है ना। और तो ये नेचुरली पहले सब कॉन्टिनेंट में ग्रो हुए। Men, women and children public collected these grains as food and learned where they grew and when they ripened. तो लोगों ने इसको कलेक्ट किया और फिर उसके बारे में you know research type की करी होगी कि ऐसा माना जाता है रिसर्च टाइप की करी होगी कि ये कब ग्रो होते हैं और इसको इसके राइपनिंग कैसे की जाती है। This may have led them to think about growing plant on their own. In this way people become farmer. तो फिर उन्होंने सोचा होगा कि इसको हम खुद भी उगा सकते हैं क्योंकि खाने में अच्छा लग रहा है, तो फिर उन्होंने खुद से उगाना स्टार्ट कर दिया और फिर लोग फार्मर बन गए। People could also attract and then tame animal by leaving food for them near their shelter. The first animal to be tamed was the wild ancestor of dog. सबसे पहला जो जानवर पाला गया क्या था वो फर्स्ट एनिमल कौन था? वो था वाइल्ड एंसेस्टर ऑफ डॉग था। Later people encouraged animal that were relatively gentle to come near the camps where they lived. These animals such as sheep, goat, cattle and also the pig lived in the herds. तो उसके बाद सीप, गोट्स, कैटल और पिग को भी यू नो, uh, उनकी जो उनको पालना स्टार्ट कर दिया, उनकी टेमिंग स्टार्ट की। Often people protected these animal from attack by other wild animal. This how they become herders. तो हर्डर कैसे बने कि उन्होंने फिर क्या किया कि उन्होंने अपने एनिमल्स को प्रोटेक्ट करना शुरू किया अदर जो वाइल्ड एनिमल्स है उनसे, और इस तरह से वो हर्डर्स बन गए। Domestication is the name given by process in which people grow plant and look after animal. जिसमें डोमेस्टिकेशन क्या होता है? डोमेस्टिकेशन होता है कि लोग प्लांट को ग्रो करते हैं और एनिमल्स की भी टेमिंग करते हैं। Very often plant and animal that they tended by people become different from wild plant animal. This is because people select plant animal for domestication. तो यही है कि प्लांट और एनिमल को लोग डोमेस्टिकेशन के लिए चूज करते हैं। For example they select those plant and animal that are not prone to disease. तो पीपल कौन से प्लांट और एनिमल को सिलेक्ट करते हैं जिसमें डिजीज नहीं है। They also select plant that yield large size grain. तो ऐसे प्लांट को सिलेक्ट करते हैं जिसका, जिसकी यील्ड ज़्यादा हो। And have strong stalks capable of bearing the weight of ripe grain seeds from selected plant. तो यही एक सिलेक्ट, you know, selection होता है जिससे कि डोमेस्टिकेशन अच्छे से हो सके। Among animal those were little gentle are selected for breeding. तो जो एनिमल जेंटल थे ब्रीडिंग के लिए, जो एनिमल इनके, अ, हेल्पफुल होते हैं उन्हीं को पाला जाता है, ठीक है ना। Domestication was a gradual process that took place in many part of the world. तो डोमेस्टिकेशन ग्रेजुअली धीरे धीरे हुआ। It began about 12,000 year को। अब ये फैक्ट है, याद रखिएगा, 12,000 ईयर को डोमेस्टिकेशन बिगन हुआ था। Virtually all the plant and animal produce that we use as food today in the result of domestication. Some of earliest plant to be domesticated were wheat and barley. तो wheat and barley और राइस ऐसे उसका यू नो सीक्वेंस था, याद रखिएगा। Earlier domesticated animal include sheep and goat, ठीक है ना। New way of life, way in which grain were use. Grain कैसे यूज किया जाता था? सीड के लिए, फूड के लिए गिफ्ट भी दिया जाता था और फूड के लिए भी इसको क्या किया जाता है, स्टोर किया जाता है, ठीक है ना। If you plant a seed you will notice that it takes some time to grow. This may be several days, week, months, in some cases year. When people began growing plant, it meant that they had to stand in the same place for a long time. तो लोग जब, लोगों ने जब प्लांट को उगाना शुरू किया ना, जब क्रॉप्स को उगाना शुरू किया, इसका मतलब था कि जो क्रॉप है उसके ग्रोइंग में कभी-कभी सालों लग जाते हैं, महीनों लगते हैं, ठीक है ना। उसके लिए उनको एक जगह पे रुकना पड़ा, ठीक है ना, एक ही जगह पे। प्लांट उसको, आ, पानी देने के लिए, एनिमल और बर्ड्स बचाने के टिल द ग्रेन राइपन, तो जब तक राइपन, राइपनिंग नहीं होती तब तक के लिए वहाँ पे रुकना। And then the grain had to be used carefully. उसके बाद ग्रेन को केयरफुली यूज भी किया जाता था। As grain had to store for both food and seed, people had to think the ways of storing it. तो स्टोरिंग के लिए, uh, you know veg को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट किया, यू नो डिस्कवरी बोल दे, बोल सकते हैं कि कैसे उसको, अ, स्टोर किया जाए, उसके लिए बास्केट की यूज किया गया, पिट्स को ग्राउंड में बनाया, उसका यूज किया गया। ये, ये एक न्यू वे ऑफ लाइफ थी, बिकॉज पहले वो घूमते रहते थे बट अब वो घूम नहीं रहे हैं। स्टोरिंग एनिमल, एनिमल को animal multiply naturally, beside if they are looked after carefully they provide milk. तो एनिमल मल्टीपल होते हैं नेचुरली, वो अगर उनको केयर, उनकी केयर की जाए तो दूध भी प्रोवाइड करते हैं, which is an important source of food, ठीक है ना। तो ये एक न्यू वे ऑफ लाइफ था और इसकी वजह से क्या हुआ कि एनिमल को स्टोर करने लगा। Find out about the first farmer and herder. तो पहला, पहले फार्मर और हर्डर के लिए find out turn to map 2 page 13, you will notice a number of blue squares, each mark of site from where archaeologists have found evidence of early farmers and herder. Herders. These are found all over the subcontinent. Some of most important ones are in northwest, in present day Kashmir and the eastern South Asia. तो इसमें क्या दिया गया है कि कौन सा मार्क है? Each mark is site from where archaeologists have found evidence of early farmers. These are found all over the subcontinent. Blue square, ठीक है ना, ब्लू स्क्वायर कहाँ पे बना हुआ है, तो ये यहाँ पे एक मैप दिया हुआ था। Okay, this is the blue square. Okay, तो न्यूलिथिक, तो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो यहाँ पे प-, सबसे पहले स्टार्ट होता है। यहाँ पे देखिए मेहरगढ़ है। मेहरगढ़, अ, फर्स्ट चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि किरथर हिल्स और एक हिल और थी, उसके बीच में था मेहरगढ़, ठीक है ना। ओके, भीमबेटका कोल्डिहवा में अभी आगे हम पढ़ेंगे कोल्डिहवा में क्या मिला है, मतलब, अ, कौ-, कौन से यू नो, अ, कौन से ग्रेन का कल्टीवेशन। चिरांद ये बिहार में पड़ता है, यहाँ पे क्या मिला है, ठीक है ना। तो ये है, ये याद रखिएगा। Now let's move further. Yes, ये हमने देख लिया। Toward a settled life, archaeologists have found traces of huts and houses in some site. For instance, in Burzahom, in present day Kashmir, people built pit houses which were dug into ground with steps leading into them. तो उन्होंने जो बुर्ज होम है, बुर्ज होम में क्या मिला, सबसे पहला शेल्टर मिला, ठीक है ना, जिसको ग्राउंड में देखिए एक पिट टाइप का, हाँ, पिट हाउस टाइप का बनाया जाता था, ग्राउंड में डग किया जाता था और डिगिंग करके उसको बनाया जाता था और स्टेप्स बनाई, सीढ़ियाँ बनाई जाती थी ऊपर जाने के लिए। These may have provided shelter in cold weather. Archaeologists have also found cooking hearth, hearths from inside and outside of the huts. तो कुकिंग के भी यू नो ट्रेसेस मिले, which suggest that depending on the weather people could cook food either indoors or outdoor. तो इंडोर्स और आउटडोर दोनों जगह पे क्या किया जाता था कि जो फूड है उसको बनाया जाता था। ओके, ओके, सो गाइस देखिए यहाँ पे सेट, देखिए पहला सेटल्ड लाइफ का जो हाउस मिला है, पहले, पहली सेटल्ड लाइफ का हाउस कहाँ पे मिला है? बुर्ज होम में मिला। बट शेल्टर सबसे पहला कहाँ मिला है? वो मिला भीमबेटका एमपी, मैंने आपको बताया था। Stone tool have found from many sites as well. Many of these were different from earlier Paleolithic tools. Paleolithic old stone age होता है, उसमें क्या किया गया कि बहुत सारे पत्थर मिले हैं जो कि, आ, ब-, बहुत सारे डिफरेंट है पैलियोलिथिक टूल्स है, and that is why they are called Neolithic. Neolithic जो, जो पैलियोलिथिक से डिफरेंट है उनको नियोलिथिक बोला जाता है, बोला जाता है, ठीक है ना। These include two tools that are polished to give a fine cutting edge. तो इसमें fine cutting edge and mortars and pestles use for grinding grains. तो ग्रेन को ग्राइंड करने के लिए मोटर, अ, मोटार्स एंड पेस्टल, ठीक है ना। तो इसको यू नो, अ, यूपी के साइड में इसको सिल, सिल बोला जाता है, सिल बट्टा ऐसे करके कुछ बोला है। एंड मोटार्स, तो ये मोटार एंड पेस्टल इसको बोलते हैं। Use for grinding grains and other plant produce. Mortars and pestle use for grinding grains every, uh, every time. Tools of the Paleolithic type continue to be made and used. And remember some tools are also from made of bone. तो बहुत सारे टूल्स बोन के भी मतलब हड्डी के भी बने होते थे। Many kind of earthen pots have will, uh, have also been found. These were sometimes de-, decorated and were used for storing things. तो पॉट्स भी मिले हैं, डेकोरेटेड भी कभी-कभी होते थे और, uh, थिंग्स को, uh, स्टोर करने के लिए यूज किया जाता था। People began using pots for cooking food, especially grains like rice, wheat and lentils. Rice, wheat और लेंटिल्स को कुकिंग के लिए भी इसको, को कुक करने के लिए इनका यूज किया जाता है। ये पॉट है, देख लीजिए, ठीक है ना। Did things change everywhere and tell at once? Not quite. In many, many areas, men and women still continue to hunt and gather food. तो अभी भी बहुत सारी जगह पे लोग हंटिंग और गैदरिंग करते हैं, जैसे झारखंड का कुछ एरिया तो वहाँ पे होता है। एक closer look living and dying in Mehrgarh. Find map, find Mehrgarh map 2। तो अभी मैंने मेहरगढ़ के बारे में बताया। This is, this site is located in fertile plain. तो फर्टाइल प्लेन में लोकेटेड थी near the Bolan pass, Bolan pass pass which is one of the most important route into Iran. Iran का मोस्ट इंपॉर्टेंट रूट था। Mehrgarh was probably one of the place where people learn to grow barley and wheat. तो वहाँ पे, वहीं पे बार्ले और वीट को ग्रो करना लोगों ने सीखा। And rear sheep and goat for first time. पहले सीप और गोट्स कहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट टाइम कहाँ पे, अ, उसकी रियरिंग स्टार्ट हुई, वो स्टार्ट हुई मेहरगढ़ में। It is one of the earliest village that we know about. सबसे पहला विलेज कहाँ पे था? मेहरगढ़ में था। At this site many animal bone were found. Bones of wild animal such as deer, pig and also bones of sheep and goat were found. Other find of Mehrgarh include remains of square and rectangle house, rectangular house. तो पहला, सबसे पहला जो स्क्वायर एंड रेक्टेंगुलर हाउस जो था वो कहाँ पे मिला? मेहरगढ़ में। पहला विलेज मेहरगढ़ में। Each house had 4 और मोर कंपार्टमेंट। तो हर हाउस में 4 से ज़्यादा कंपार्टमेंट भी हो सकते थे। Some of which may have been use for storage. When people die, their relative and friends generally pay respect to them. People look after Then perhaps some believe that there is some form of life after that. Burial is one such arrangement. तो burial मतलब कि दफनाना भी होता था। Several burial site have been found at Mehrgarh. In one instance the dead person buried with goats. तो बहुत सारी जगहों पे ऐसा मिला कि गोट के साथ उनको बरी किया जाता था, मतलब कि उनको दफनाया जाता था या जलाया जाता था, कुछ भी आप बोल सकते हैं, ठीक है ना, जो भी जिस हिसाब से होता था। Which were probably meant to serve as food in the next world. तो उसमें ऐसा माना जाता है कि उसका जब जब गोट के साथ उनको दफनाया जाता था, इसका मतलब ये था कि वो जब दूसरी दुनिया में जाएंगे तो वो इनके फूड के लिए काम करेगा, ठीक है ना। Cave painting in France, find France in your atlas. The painting below is from a cave in France. This site was discovered by from four school children more than a thousand year ago. तो चार स्कूल के बच्चों ने इसको डिस्कवर किया था thousand year ago. Painting like this were made between twenty thousand and ten thousand के बीस हज़ार से दस हज़ार साल के बीच में बनी थी। Many of these were of animals, मतलब कि ये मेजोलिथिक पीरियड में बनी थी, ठीक है ना। Many of these were of animals such as wild house horses और roats and elder and older wild form of cattle. तो ये बाइसन, ये सारी चीज़ें मिली हुई हैं, देख लीजिए ऐसे बना हुआ है। Okay, now let's move further. Elsewhere Neolithic site find Turkey. Turkey में one of the most famous Neolithic site Catal Höyük, वो जो वाज फाउंड इन टर्की। तो कैटल हुयुक जो है टर्की में फाइंड होती है, नियोलिथिक साइट है। Several thing were brought from great distance, flint from Syria, cowries from Red Sea. तो फ्लिंट सीरिया से मिली है। कौड़ी जो होती है, कौड़ी जिसको बोलते हैं, इसको काउरी लिखा जाता है, कौरीज रेड सी से मिली है। Shells from Mediterranean Sea, Mediterranean Sea shells and use in settlement. Remember there were no cart, cart नहीं था। Most thing would have been carried on the backs of pack animal such as cattle or by people. तो लोगों और एनिमल के थ्रू इसको ट्रांसपोर्ट किया जाता था, वहाँ पे कोई कैटल नहीं था, ठीक है ना। So that's all for this video, ठीक है ना। तो हंटर्स इसमें दिया गया है, choose the sentence hunter gather to to live in caves and rock shelter because. तो केव्स और रॉक शेल्टर में क्यों रहते हैं? क्योंकि देखिए उसको हीट से बच सकते हैं, रेन से बच सकते हैं, इन सारी चीज़ों पर। ग्रास लैंड डेवलप्ड अराउंड, तो ग्रास लैंड कब डेवलप हुआ था, ये एक क्वेश्चन है। Okay, now why do people who grow crops have to stay in the same place for long time? उसमें कि एक ही जगह पे लोग बहुत सारे टाइम तक क्यों रहना शुरू कर दिए थे, तो इन सारे चीज़ों को क्वेश्चन का आंसर दिए थे भाई। ये जब क्रॉप को वो लोग ग्रो करने लगे, ठीक है ना, तो उनको एक जगह पे रुकना पड़ा, ठीक है ना। तो ये थिंग थी क्योंकि उनको पानी वानी भी देना होता था। अब जब क्लाइमेट चेंज हुआ तो ग्रास लैंड कब डेवलप हुआ, ट्वेल्व थाउजेंड ईयर एगो डेवलप हुआ। So okay guys, that's all for this video. ये Chapter 2 था। चैप्टर 3 इसके, इस वीडियो के लिंक जो डिस्क्रिप्शन है उसमें मिल जाएगा। ओके, एंड नाउ मैं इसके नोट्स भी प्रोवाइड कर रही हूँ, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनको मैं अपना इंस्टाग्राम का लिंक और ईमेल का दोनों का दे दूंगा, तो आप मेरे पे मैसेज करके मेरे से नोट्स ले सकते हैं। मैंने मेरे पास हैंड रिटन नोट्स हैं सारे फैक्ट्स के, फैक्ट के, ठीक है ना। आप कहीं भी किसी भी you know coaching की वेबसाइट के लिंक पे जाएंगे ना, आपको ये सारे फैक्ट नहीं दिए होते। जैसे कि मैंने, जैसे अभी मैंने फायर की बात करी ना, तो फायर के ट्रेसेस कहाँ से मिले हैं, तो ये आप कहीं कोई भी जिस्ट ले लीजिएगा NCERT का, आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, ठीक है ना। और यही पूछ देता है तो फिर लोग क्लियर नहीं कर पाते। Okay, so that is thing. Chapter third के लिए ये इसके लिंक पे जाइए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। Okay, so that's all for this video and as always, हरा वही जो लड़ा नहीं।